नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ jimikand Kebab। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। घर पे बच्चों से लेकर बड़ों तक को ये पसंद आएंगे और इसके साथ ख़ास वाली चटनी भी बताऊंगी आज। तो चलिए देर नहीं करते, बनाना शुरू करते हैं। तो कबाब बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये 500 ग्राम jimikand लिया है, इसे सूरन भी कहते हैं। इसे हम छील कर टुकड़ों में काट लेंगे। तो इसे मैंने छील लिया है। अब इसके इस तरह से हमें टुकड़े कर लेने हैं। तो आप टुकड़े जैसे भी कीजिए। तो यहाँ पर टुकड़े करने के बाद इसे 2 से 3 पानी से अच्छे से आप धो लीजिए। उसके बाद मैंने गैस के ऊपर कुकर रख दिया है। ये जो jimikand के टुकड़े हैं इसके अंदर डालेंगे, 1 गिलास पानी डालेंगे और कुकर का ढक्कन देकर इसे 2 सीटी आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर 2 सीटी आ चुकी है, मैंने इस तरह से इसे निकाल लिया। अब इसे बाउल में डालेंगे। इसके अंदर 2 से 3 चम्मच जितने धनिया के पत्ते, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ, एक प्याज को मैंने बारीक काट लिया था ये भी डाल देंगे। इसी के साथ मैंने 2 उबले हुए आलू लिए हैं, इसे हम इस तरह से ग्रेट कर कर डालेंगे। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच मैं जीरा डाल रही हूँ। इसी के साथ आधी चम्मच धनिया का पाउडर और आधी चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और 1 चम्मच नमक। अब आप नमक अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। 4 चम्मच मैं बेसन डाल रही हूँ और 2 चम्मच मैं चावल का आटा डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इस तरह से इसे मिलाती जा रही हूँ। jimikand के अंदर सारे मसाले और ये जो बेसन हमने चावल का आटा डाला है उन सबको अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद हाथ में देखिए इस तरह से हल्का सा तेल लगाना है। अब हम कबाब बनाएंगे। तो आप किस तरह से बड़ा बनाना चाहते हैं, छोटा, उस हिसाब से आप ले। उसके बाद मैं यहाँ पर ये कबाब का इस तरह से शेप दे रही हूँ। आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे इस तरह से रखा है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ली है आधा कप जितनी सूजी। ये बारीक वाली है, आपके घर पे जो भी पड़ी हो, मोटी या बारीक, आप कोई भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कबाब को अच्छे से कोट कर लेंगे ये सूजी से। इसे बहुत ही एकदम बढ़िया लगेगी ये जो हमारे कबाब हैं। मैंने अच्छे से कोट कर लिया है। अब इसे हम इस तरह से प्लेट में रखेंगे। इसी तरह से ये सारी जो हमारी कबाब है उस पे ये सूजी को अच्छे से लगाना है। उसके बाद थोड़ा इस तरह से छांट लेना है ताकि एक्स्ट्रा के निकल जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये सारे कबाब बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इसे आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर शैलो फ्राई भी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर पैन लिया है। 4 से 5 चम्मच जितना मैं तेल डाल रही हूँ। अच्छे से गर्म कर लेना है इसे। उसके बाद इस तरह से ये हमारे जो कबाब है ये रखते जाएंगे। जितना एक बारी में ये पैन में बनते हैं उस हिसाब से आप रखें।
तो यहाँ पर मैंने रख दिया है। अब इसे अच्छे से हमें सेकना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक साइड से सिक जाए तो इसे हम पलट लेंगे। तो एक फोक चम्मच की मदद से मैं इसे पलट रही हूँ इस तरह से ताकि आसानी से हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर से ये काफ़ी सुनहरी हो चुकी है। इसी तरह से दोनों साइड से हो जाएगी अच्छे से एकदम क्रिस्पी। तब तक इसे हमें पलटते हुए ऐसे ही सेकना है। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप इसे तेल में तल भी सकते हैं और इस तरह से भी सेक सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो ये कबाब है, देख सकते हैं कितने बढ़िया कुरकुरे हो चुके हैं। इसी तरह से दूसरी बार भी हम पैन में तेल डालेंगे और ये कबाब को रखते हुए इसे भी हम अच्छे से जैसे हमने पहले पकाए थे वैसे इसे भी कर लेंगे। तो हमारे कबाब तैयार है। अब इसके साथ खाने वाली हरी चटनी बताने जा रही हूँ जो इसका स्वाद और भी बढ़ा देगी कबाब का। तो यहाँ पर मैंने मिक्सर लिया, इसमें डालूँगी आधा कप धनिया के पत्ते, एक चौथाई कप पुदीना के पत्ते, तीन कटी हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ। इसी के साथ एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच जीरा और दो से तीन चम्मच जितना नींबू का रस। उसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप पानी ताकि पीसने में आसानी हो जाए। ढककर इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पीस कर तैयार कर लिया है। हमारी जो हरी चटनी है वो तैयार है। तो लीजिए हमारे तैयार है एकदम मज़ेदार वाले ये jimikand Kebab, उसके साथ चटनी। आप इसे केचप के साथ भी खा सकते हैं, लाल चटनी के साथ भी खा सकते हैं। तो इसे बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.